Hello friends, welcome back. दोस्तों motomanic में एक बार आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और हमेशा की तरह आज फिर कुछ यूनिक लेके आए हैं, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेके आए हैं और कुछ लेके आए हैं क्रिएटिविटी DIY प्रोजेक्ट के से लेकर भरपूर आ, एक पूरा को पूरा कंप्लीट किट जो कि एक car conversion kit है, जो कि एक DIY small project car conversion kit के लिए, जो कि हम लोग एक एकेडमिक में सप्लाई कर रहे हैं, यानी कि एक एजुकेशनल कॉलेज में जा रहा है और जो लड़के हैं एजुकेशनल कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं वो बनाने जा रहे हैं एक पूरी पूरी कंप्लीट कार विथ DIY हमारे इस पूरे कन्वर्जन किट से। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग आप लोगों को पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह से किस किस टाइप के कंपोनेंट हम लोग इस DIY car kits में आपको प्रोवाइड करते हैं और हर एक इंडिविजुअल पार्ट्स के स्पेसिफिकेशन भी आप लोगों को डिटेल में बताएंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं motomanic पूरी तरह से drive train solutions और design development में काम करता है, इसीलिए हम लोग हर तरह की कस्टमाइज प्रोडक्ट प्रोजेक्ट्स करते हैं और हर तरह के कस्टमाइज प्रोडक्ट्स आप लोगों को दे सकते हैं। वो भले DIY projects हो, कार के प्रोजेक्ट्स हो, आपके थ्री व्हीलर आप बना रहे हो। इसके अलावा अगर आप कोई भी डिफरेंट टाइप के मोटर Controller, किसी भी टाइप के डिफरेंशियल्स की रिक्वायरमेंट है वो हम लोग प्रोवाइड करते हैं। तो एक पूरा कंप्लीट सेट और कंप्लीट आपकी रिक्वायरमेंट को motomanic में फुलफिल किया जाता है ताकि आपको हर एक इंडिविजुअल आइटम्स के लिए परेशान ना होना पड़े और वन रूफ सॉल्यूशन आप लोगों को motomanic प्रोवाइड करता है। तो अब हम लोग इंडिविजुअल पार्ट्स की पूरी डिटेल में चर्चा करते हैं। तो चूंकि जैसा कि मैंने बताया ये DIY car की कंप्लीट किट है, तो वन बाय वन हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले सबसे आगे की पार्ट्स की बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो ब्लैक कलर का है ये पूरा पूरा Front axle है। ये कस्टमाइज Front axle है जो कि हम लोगों ने differential की लेंथ के हिसाब से कस्टमाइज़ किया हुआ है। तो ये जो ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं ये पूरा पूरा है और ये बेयरिंग हब है। ये जो हब है ये काफ़ी heavy bearing taper roller bearing से बनाया जाता है और यहाँ पर आपको स्विलिंग अरेंजमेंट दिया जाता है ताकि आपके व्हील आगे के टर्न कर पाएँ। ये पूरा पूरा उसका हब का डिज़ाइन है जो हम लोग हमारा इंटरनल design development है इसका। और इस हब के साथ हम लोग एक टाई टाई रोड देते हैं जो कि हेवी 4 व्हीलर ग्रेड की टाई रोड होती है, जिसमें कि ये जो बेयरिंग होते हैं ये बेयरिंग बोल्ट होते हैं जो कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से घूम सकते हैं। उसके साथ अब हम लोग आपको पूरा एक स्टीयरिंग सिस्टम देते हैं। यहाँ पर देखिए पूरा एक गियर्ड स्टीयरिंग रेक है, ये ये रेक है सिस्टम है जो कि आपके स्टीयरिंग से क्लब हो जाता है। और यहाँ पर आप देखेंगे ब्लैक कलर, कलर का पूरा पूरा स्टीयरिंग कॉलम है जिसके आगे की ये स्टीयरिंग पूरा पूरा फिक्स हो जाता है। उसकी असेंबली के भी पूरे पार्ट्स हम लोग प्रोवाइड करते हैं ताकि आपका पूरा पूरा स्टीयरिंग उसके साथ लग जाए। देखिए काफ़ी स्टाइलिश और यूनिक स्टीयरिंग हम लोग प्रोवाइड करते हैं। इसमें भी अलग अलग साइज़ प्रोवाइड करते हैं। अब इसी के साथ हब के कंपेटेबल हम लोग यहाँ पर रिम प्रोवाइड कर रहे हैं और इस रिम के साथ हम लोग टायर्स भी प्रोवाइड करते हैं, यानी कि इस लेवल का कस्टमाइजेशन हम लोग करते हैं। ये देखिए ये उसके साथ टायर्स है। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर आगे की फ्रंट एलईडीज हो गए हैं, आपके इंडिकेटर्स हो गए हैं और यहाँ पर हम लोग एक डिजिटल स्पीडोमीटर भी दे रहे हैं जो कि आपकी स्पीड को दिखाएगा। यहाँ पर पूरी एक वायरिंग हार्नेस है जो कि कस्टमाइज है और सभी ऑपरेशंस के लिए। ये आपका बैटरी कन्वर्टर हो गया, ये आपका हो गया है एंडरसन कपलर। और ये पूरा पूरा आपका देखिए फ्रंट शॉकअप सस्पेंशन का सिस्टम भी हम लोगों ने दिया है यहाँ पर, फ्रंट शॉकअप Suspention system. ये आपकी लीफ स्प्रिंग Suspention system है जो कि रेयर व्हील के लिए है। बैटरी लेवल इंडिकेटर भी दिया हुआ है। ये पूरा पूरा आप देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, ये पूरी पूरी जो असेंबली है ये पूरी पूरी आपकी लीफ स्प्रिंग की असेंबली है, जिसमें कि आपको हर टाइप के बुशेस मिल जाते हैं, आपको शेकल्स मिल जाते हैं, यू बोल्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ब्रेक पेडल भी मिल जाता है। ब्रेक पेडल रोड देखिए हम लोगों ने यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पर एक आपका फुट थ्रोटल है, रिक्वायरमेंट के हिसाब से हैंड थ्रोटल, फुट थ्रोटल, पूरी पूरी चीज़ें आप लोगों को मिल जाती हैं। अब आते हैं हमारे आ, मोटर Controller पर। यहाँ पर हम लोग देखिए दो किलोवाट का हम लोगों ने हैवी ग्रेड का Controller प्रोवाइड कर रहा है कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग, जो कि इंटेलिजेंट Controller है। यहाँ पर आपको किसी भी टाइप का फॉल्ट होगा मोटर में या Controller में तो आपको एलईडी इंडिकेशन से पता चल जाएगा। ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ती आपको फॉल्ट आइडेंटिफिकेशन के लिए। यहाँ पर हैवी ग्रेड की BLDC मोटर दो किलोवाट की मिलती है। और इसी के साथ यहाँ पर हम लोग ये differential दे रहे हैं। इस differential की जो खासियत है वो देखिए ये है कि ये जो टू स्पीड गियर गियर बॉक्स है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक लीवर है जिसके साथ हम लोग एक हैंड लीवर देते हैं और इसके साथ हैंड लीवर कनेक्ट होकर आप दो स्पीड इंगेज कर सकती हैं। और दो स्पीड का जो आपको बेनिफिट मिलता है वो ये मिलता है कि एक जो आपका गियर होता है वो हाई स्पीड के लिए होता है, उसमें लो गियर होता है, उसमें हाई स्पीड मिलती है। और एक हाई गियर होता है जो कि आपकी लो स्पीड और बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टॉर्क के लिए होता है। यानी कि अगर आपको हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ या दो टन या उसके ऊपर का भी लोड लेना है तो हम लोग उस कैटेगरी के भी differential आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं, जो कि आपके हैवी से हैवी टॉर्क को और लोड को झेल सकते हैं और गाड़ी को इजीली चला सकते हैं। इसमें जो ब्रेकिंग सिस्टम मिल रहा है वो आपको मिल रहा है मैनुअल टाइप का मैकेनिकल ब्रेकिंग सिस्टम। ये देखिए differential आपको दिखा दूँ, काफ़ी हैवी हैवी differential है। ये जो differential है 33 इंच का differential है और अगर आपको इससे बड़ा भी चाहिए तो वो भी हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं। हम लोग अप टू 80 इंच तक के differential प्रोवाइड करते हैं। इसके जो जो टायर हैं ये भी नॉर्मल टायर नहीं है, हम लोगों ने हैवी सी एट और एम आर एफ के टायर हम लोगों ने यूज़ किए हैं। यहाँ पर आप देखिए हैवी टायर्स हैं, हैवी ग्रिप के टायर्स हैं और एक टायर की लोडिंग कैपेसिटी आपकी एक टन के आसपास है। तो आप समझ सकते हैं कि इतनी हैवी ग्रेड के टायर्स हम लोगों ने प्रोवाइड किए हैं ताकि जो आपका car conversion kit हो वो पूरा पूरा काफ़ी ड्यूरेबल हो और काफ़ी हाई क्वालिटी का हो। तो जैसे भी कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंगली हम लोग इंडिविजुअल कंपोनेंट्स प्रोवाइड कर सकते हैं और उसको आप इजीली अपनी गाड़ी में फिट करके आपका एक पूरा पूरा प्रोजेक्ट इजीली कंप्लीट कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा अलग इंडिविजुअल पार्ट्स को ढूँढने की और परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो दोस्तों ये था आ, आज की वीडियो में पूरा डिटेल में डिस्क्रिप्शन एक हमारी DIY car का कंप्लीट किट का।
जिसमें कि मैंने आप लोगों को बताया कि आपको पूरा फ्रंट असेंबली से पहले तो हब मोटर का पूरा पूरा Front axle के बारे में आपको बताया, पूरा front axle assembly, rim, tyres, फिर उसके बाद आपको स्टेयरिंग का पूरी असेंबली बताई, जिसमें कि आपका रेक रेकिंग सिस्टम था, स्टेयरिंग व्हील था, हब था स्टेयरिंग का, टाई रोड्स थी और स्टेयरिंग कॉलम था। ये देखिए स्टेयरिंग कॉलम है। और इसके बाद हम लोगों ने रेयर Differential की बात की, उसके साथ पूरा Suspention system की बात की। ये आगे का शॉकअप Suspention system हो गया, लीफ स्प्रिंग्स हो गई हैं। तो ये पूरा सिस्टम हो गया आप लोगों का एक पूरा DIY car kit का। तो दोस्तों इसी तरह की आपकी जो भी कस्टमाइज रिक्वायरमेंट हो प्लीज़ आप motomanic में कांटेक्ट कीजिए और हम लोग हर तरह की कस्टमाइज रिक्वायरमेंट, भले ही वो कितनी भी क्रिटिकल हो, कितनी भी कॉम्प्लेक्स हो, उसको पूरी तरह से फुलफिल करने की कैपेसिटी और एक्सपर्टाइज रखते हैं। तो हमेशा की तरह दोस्तों फिर से मैं आप लोगों को धन्यवाद बोलूँगा कि हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे साथ बने रहने के लिए, हमारे वीडियो को देखने के लिए और हम लोगों के को हमेशा मोटिवेट करने के लिए थैंक यू वेरी मच। और हमेशा की तरह आप लोगों से बिल्कुल हम्बल रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज़ अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की हर संभव कोशिश करें और जितना हो सके अपने कार्बन फुटप्रिंट को कम से कम रखें। Thank you very much.